नमस्कार, आप देख रहे हैं NEWZ World India, आपके साथ मैं हूं काजोल नारायण। बहुत स्वागत है आपका खास खबर में। बॉलीवुड पर आयकर विभाग की नजर लगातार बनी हुई है। बुधवार को अभिनेत्री Taapsee Pannu, फिल्म डायरेक्टर अनुराग कश्यप और Vikas Bahl के घर देर रात तक आयकर विभाग ने छापा मारा था। पुणे के होटल में अनुराग कश्यप और तापसी पन्नू से पूछताछ भी चली। कई घंटों तक इनकम टैक्स की टीम ने दोनों से पूछताछ की। बुधवार के बाद आज भी आयकर विभाग की छापेमारी जारी है। दूसरे दिन टैलेंट मैनेजमेंट कंपनी में छापा मारा गया है। IT विभाग ने मुंबई में बुधवार को मुंबई और पुणे में 30 ठिकानों पर यह छापेमारी की थी और ये छापेमारी अब भी जारी है। कंपनियों के अकाउंट फ्रीज कर दिए गए हैं। इस बीच ये भी खबर सामने आ रही है कि अनुराग और तापसी के घर ईडी का छापा भी पड़ सकता है। वहीं अपने मुखर अंदाज से सबको जवाब देने वाली एक्ट्रेस स्वरा भास्कर ने अनुराग और तापसी के समर्थन में ट्वीट करते हुए उन्हें वॉरियर बताया है। इसके साथ ही इस पूरे मामले में राजनीति भी तेज होती हुई नजर आ रही है। पूर्व कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी ने केंद्र सरकार पर निशाना साधा। उन्होंने ट्वीट कर कुछ मुहावरे शेयर किए और कहा कि केंद्र सरकार आयकर विभाग, ईडी और सीबीआई को उंगलियों पर नचाती है। इसके साथ ही कांग्रेस नेता अभिषेक मनु सिंघवी और उदित राज ने आयकर विभाग की छापेमारी पर कई सवाल उठाए हैं।